नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर India Ki Baat. आज हमारे साथ चर्चा के लिए जुड़े हैं प्रबीर पुरकायस्थ और उर्मिलेश। सबसे पहले तीन मुद्दे जिन मुद्दों पर आज हम इस अपने प्रोग्राम को फोकस करने जा रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल, आखिर अमेरिका की धरती में ऐसा क्या खास है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी यात्रा पर पहुँचते हैं और वहाँ प्रेस संवाददाताओं से बात करते हैं, एक ही सवाल लेते हैं लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करते हैं। क्या खास है अमेरिका की धरती में जो भारत की धरती में नहीं है? और दूसरा सवाल Patna से, Patna में जो बैठक चल रही है, अहम विपक्षी दल जुटे हैं, सूत्र बना रहे हैं कि 2024 में किस तरह से भारतीय जनता पार्टी को हराया जा सकता है, क्या निकलेगा, क्या खिलेगा इससे गुल। और तीसरा, इमरजेंसी। 25 तारीख को 1975 में लगाई गई थी देश में इमरजेंसी, तब की इमरजेंसी और आपकी इमरजेंसी। सबसे पहले पहला मुद्दा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँचे हैं अमेरिका। हम सबके पास अनगिनत फोटो और वीडियो आए हैं, उनके योग करने से लेकर मीडिया डील से बिजनेस डील तक। सवाल जो सबसे पहला और सबसे बड़ा है कि आखिरकार अमेरिका की धरती में ऐसा क्या है कि उन्हें मजबूर होना पड़ा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को एड्रेस करने के लिए। सवाल सिर्फ उन्होंने एक लिया, लेकिन पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक सवाल के जवाब में लोकतंत्र की दुहाई तेरह बार देते हैं।
भारत और अमेरिका दोनों के डीएनए में लोकतंत्र है। लोकतंत्र हमारा स्पिरिट है, लोकतंत्र हमारी रगों में है, लोकतंत्र को हम जीते हैं।
आइए इस पर जानते हैं प्रबीर पुरकायस्थ, आपका पंच कैसे देखते हैं आप इस खबर को?
देखिए, पहली बात तो ये है कि जो अभी इस वक्त यूक्रेन में जंग चल रहा है, चीन के साथ अमेरिका का तनाव है, ये सब देखते हैं लगता है कि भारतवर्ष की अहमियत अमेरिका की नज़र में काफ़ी ज़्यादा है। इसीलिए मोदी जी को उन्होंने बुलाया कि कुछ डील्स करे तो उस डील्स के ज़रिए दोनों की स्थिति और अच्छा करने की कोशिश करे।
उर्मिलेश जी, क्या है इस पे आपका पंच?
देखिए, मैं समझता हूँ कि मोदी जी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें एक तरह से उन्होंने अपने आप को एक्सपोज किया। पूरी दुनिया को मालूम है कि इस समय भारत में भयानक डिस्क्रिमिनेशन है। नौ सालों से डेमोक्रेटिक राइट्स, ह्यूमन राइट्स और जितने इस तरह के संवैधानिक अधिकार हैं, संवैधानिक संस्थाएँ हैं, सब पर हमले हो रहे हैं। और संजोगवश यही सवाल उनसे पूछा गया, उन्होंने इसको डिनाई किया और डिनाई किया और कहा कि इसके बगैर डेमोक्रेसी कैसे हो सकती है और हमारा देश डेमोक्रेटिक है। तो ये बड़ा ही हास्यास्पद था और उन्होंने दावा किया, क्लेम किया, लेकिन वो कितना हल्का था ये सब दुनिया देख रही थी।
इस पर मेरा पंच बहुत साफ है कि एक बात मोदी जी ने अमेरिका की धरती पर बताई कि अगर डीलर बड़ा है, दबाव बड़ा है, तो वो बहुत चीजें करने को तैयार होते हैं। और जिस तरह से उन्होंने तेरह बार अपने जवाब में डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी लोकतंत्र की दुहाई दी, उससे बात साफ हो गई कि खतरा कितना बड़ा है। और सवाल कुछ था, जवाब कुछ था, लेकिन मीडिया से संबोधित करना, उम्मीद की जाए कि 24 से पहले भारत की धरती में भी वो पत्रकारों के सवाल लेने की स्थिति में होंगे। प्रबीर, हम बात को आगे बढ़ाते हुए जो दिखाई दे रहा है अभी तक, योग दिवस से लेकर अभी तक जितनी चीजें हमारे सामने आई हैं, एक बहुत बड़े पैमाने पर मोदी जी की छवि और भारत और अमेरिका के बीच जो रिश्तों की दुहाई दोनों नेता दे रहे हैं, उसमें जो बिजनेस डील्स हो रही हैं वो कितनी अहम है और क्या 2024 से पहले उनमें कुछ जमीन पर उतरेंगी?
देखिए, दो अलग पहलू इसमें है, क्योंकि एक जो बिजनेस डील्स कह रहे हैं इसमें एक हिस्सा तो है जिसको कहेंगे मिलिट्री डील्स, क्योंकि इंजन देने की बात हो रही है और भी जॉइंट प्रोडक्शन की बात हो रही है। अच्छी बात है कि कम से कम जो अंबानी को लेके, छोटा अंबानी को लेके वो अपना हवाई जहाज़ की बात रफाल डील कर रहे थे, उसको अब छोड़ दिया।
राफेल
हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के साथ ये जीई की इंजन की बात हो रही है हवाई जहाज़ों की। सवाल ये है कि इस वक्त अमेरिका क्यों देने के लिए तैयार है? साफ है कि अब रूस के साथ उसको टक्कर लेना है, ले रहे हैं नेटो के ज़रिए यूक्रेन में, और चीन के साथ भी लेना है। भारतवर्ष के सामने थोड़ा सा नरमी इसीलिए है, सैंक्शंस के पहले बात करते थे रूस से तेल खरीदने के तो हम ये कर देंगे वो कर देंगे, स्वर नीचे आ गया है। दोनों को लग रहा है कि हमें फ़ायदे हो सकते हैं, पर आपने जो पूछा क्या होगा, देखने की बात है, क्योंकि इस तरह के बहुत डील्स हुए हैं, कहाँ पहुँचते हैं, क्या कार्यान्वित होते हैं, ज़मीन पे होते हैं, देखने की बात है। वेदांता के साथ भी ऐसे डील्स हुए थे फैब्रिकेशन के लिए, इलेक्ट्रॉनिक चिप फैब्रिकेशन के लिए, जो महाराष्ट्र से गुजरात चला गया था, पर ये अभी जो है वो ठप हो गया।
जो महाराष्ट्र में, जी गुजरात चला गया।
तो देखना पड़ेगा क्या अब माइक्रॉन की डील आगे चलता है नहीं चलता, क्या होगा, बहुत दूर की बात है, पर संभावना दोनों को दिख रही है एक साथ आने की। और व्यवसायिक मिलिट्री स्ट्रेटेजिक एम्स को देखते हुए वो सोचने की जगह दोनों के पास है इस वक्त।
उर्मिलेश जी, एक बात बताइए कि जिस तरह से मोदी जी की विदेश यात्राएं रही हैं, उसमें हम सब जानते हैं कि पीआर यानी पब्लिक रिलेशन एक बहुत अहम भूमिका अदा करता है। ये यात्रा 2024 का जो पूरा का पूरी तैयारी चल रही है, उसमें विश्व गुरु के तौर पर मोदी जी को कितना स्थापित कर पाएगी?
देखिए, विश्वगुरु एक ऐसा जुमला है जिसका कोई मतलब नहीं है। विश्वगुरु तो वो कहलाएगा ना जिसके पास बहुत बेशुमार ताकत है, तो और वो बहुत जो ताकतवर है वो भी विश्वगुरु अपने को नहीं कह सकता, क्योंकि दुनिया एक ध्रुवीय नहीं एक रह गई है। ये इस दुनिया में शक्ति संतुलन बना रहे, ये पूरी मानवता के हक में है। तो अमेरिका का एक छत्र साम्राज्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी दुनिया में लोग ऐसे हैं और जो सही कहते हैं कि अमेरिका से दुश्मनी और दोस्ती गहरी, ये दोनों बहुत अच्छी नहीं है किसी के लिए। इजराइल एक्सेप्शन हो सकता है, क्योंकि दुनिया में जिन्होंने अमेरिका पर भरोसा किया, अमेरिका ने सबको धोखा दिया। ये ये कम से कम बहुत सारे लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में भी हम देख चुके हैं। तो मोदी जी अगर अमेरिका पर भरोसा कर रहे हैं या भारत की मौजूदा सरकार का नेतृत्व कर रहा है, तो भारत की जनता के लिए बहुत ही अच्छा नहीं है, क्योंकि हमने अतीत में देखा है। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं कि जो कॉन्टेक्स्ट आज है वो क्या है, वो है कि चीन को लेकर लगता है अमेरिका को कि भारत एक ऐसी ताकत है एशिया में जो बहुत बड़ा सहयोगी के रूप में उभर सकता है, लेकिन वो स्प्रिंग बोर्ड की तरह अगर हमको इस्तेमाल करना चाहेगा तो हमारा हाल तो और भी बुरा हो सकता है। इसलिए सतर्क रहने की भी जरूरत है। तो विश्वगुरु की जो परिकल्पना है वो बड़ी हवाई है, और अच्छी बात है कि हम एशिया में अपनी पोजीशन स्ट्रांग करें, डेवलपिंग नेशंस के बीच हम अपनी स्ट्रांग करें पोजीशन, हम ब्रिक्स को और ज्यादा बेहतर ढंग से स्ट्रेंथन करें, ये सब चीजें बहुत जरूरी हैं, ये मुझे जो लगता है। लेकिन मोदी जी चूंकि करिश्माई नेता है, मैं एक चीज तो मानता हूं कि वो वो आप कह रही थी कि बोलने हिंदी अंग्रेजी, देखिए वो कुल मिलाकर स्मार्टनेस उनके अंदर तो है, वो बात सही है। उनकी राजनीति जो है वो देश के लिए नौ सालों में कितनी खतरनाक है वो तो देख रहा है देश, और डेमोक्रेसी के साथ क्या वो कर रहे हैं। लेकिन जो वो एक स्मार्टनेस चमकाते हैं, पूरी दुनिया में दिखाते हैं, जहां भी जाता है तुरंत गले लगना, ये करना वो करना, तो ये जो उनका अंदाज है लोगों को, एक मध्य वर्ग के तबके को भारत में बड़ा अपील करता है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन ये कब तक करेगा, ये कब तक करेगा?
जी।
हमने कर्नाटक में देख लिया, अभी तीन राज्य में और चुनाव होने वाले हैं, वहां देखना है, बल्कि चार राज्य में। तो ये बहुत लंबे समय तक नहीं चलता है, जो लटके झटके आपके हैं।
नहीं, लेकिन लंबे समय की बात नहीं उर्मी जी, प्रबीर, आ, मैं आ, आपसे सीधे वो सवाल दोहराऊंगी, यहाँ लंबे समय की बात नहीं है।
आपको
2023 में ये यात्रा है, 2024 में आम चुनाव होने हैं, और इधर पिछले दिनों अगर आप छह महीना उठा के देखिए, जनवरी से लेकर अभी तक मोदी सरकार के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे खबरें बहुत अच्छी नहीं रही हैं। चाहे प्रेस फ्रीडम की बात हो, चाहे रिलीजियस फ्रीडम की बात हो, वहां जो सवाल भी पूछा गया वो सवाल बहुत टारगेटेड था, बहुत स्पेसिफिक सवाल था कि आपके यहाँ जो माइनॉरिटी पे हमला है, मेरा ये मानना है कि क्या, जो आपसे मैं जानना चाह रही थी कि 2024 में यह अमेरिका की यात्रा मोदी जी के लिए कितने फायदे में होगी?
देखिए, ये दो एक दिन की, दो दिन की बात आती है जो अखबारों में आती है, मोदी जी गए, White House में गए, ये किए वो किए, उसका कोई लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट तो होगा नहीं चुनाव में। सवाल है कि आर्थिक फर्क पड़ेगा क्या, क्या बड़े कुछ यहाँ पर निर्यात आयात में कोई फर्क आएगा, इन्वेस्टमेंट होगा, ये सवाल है। सवाल है कि भारतवर्ष का जो आर्थिक साइज है, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी की बात हो रही है, सही मामले में GDP in purchasing power parity terms हम वहाँ पहुँच चुके हैं। तो पहले जो छोट छोटे मोटे देश दुनिया का नेता मानते थे आप अपने आप को, फ्रांस, इंग्लैंड वगैरह, वो धीरे धीरे पीछे हो रहे हैं। तो भारतवर्ष के दुनिया में एक भार है। और ये जो अभी उर्मिलेश जी कह रहे थे कि जो तीसरी दुनिया एक ज़माने में कहला कहलाई जाती थी, वो अब दूसरी दुनिया के रूप में सामने आ रहा है और अफ्रीका, एशिया और लैटिन अमेरिका भी तय करेगा दुनिया में क्या होने वाला है।
जी।
इसीलिए हमारी पोजीशन थोड़ी चमक रही है, पर मोदी जी उस पर कितना चमकेंगे वो एकदम अलग बात है। मैंने ये समझता हूँ कि 2024 के चुनाव में ये प्रेसिडेंशियल विजिट के दौर पे जो उन्होंने किया है अभी अमेरिका, उसका कोई असर एक दो दिन तीन दिन के बाद रहेगा।
जी। हाँ। जी उर्मिलेश जी, वापस मैं आपको ले जाती हूँ अमेरिका की तरफ। और देखिए, जो अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक Obama ने इंटरव्यू दिया सीएनएन को, वो बहुत अहम इंटरव्यू है जिसमें वो बाकायदा बाइडन को कहते हैं कि उन्हें मोदी जी से खास तौर से मुसलमानों के ऊपर जिस तरह से हमले हैं, जिस तरह से भेदभाव है, उस पर बात करनी चाहिए। इस इंटरव्यू को कैसे आप देखते हैं? क्या उसका असर भारतीय जो पूरी राजनीति चल रही है उस पर भी पड़ेगा क्या?
देखिए, इंटरव्यू तो जो Obama ने दिया सीएनएन को, वो उसका इम्पैक्ट अमेरिका में रहने वाले भारतीयों पर भी पड़ रहा है। मेरी स्वयं अमेरिका में कुछ लोगों से बात हुई और कुछ मैसेजेस आई मीन व्हाट्सएप से हम लोगों ने संदेश एक दूसरे, तो वहां बहुत इंपैक्ट इसका है, Obama ने जो कहा, इसमें कोई दो राय नहीं है वहां के भारतीयों में। लेकिन जहां तक भारत का सवाल है, इसके लिए Obama के इंटरव्यू की जरूरत नहीं है। इसके लिए भाषा अपने देश में जो जो माइनॉरिटी ग्रुप्स हैं, जो एथनिक जो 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 सेक्शंस हैं सोसाइटी के, एथनिक जो ग्रुप्स हैं, उनके अंदर इतना डिसकंटेंट है, इतना डिसकंटेंट है। मोदी जी और मोदी जी की सरकार, उनकी पार्टी का एक ही तरीका है कि इन ग्रुप्स में से कुछ एक लोगों को वो निकालते हैं, अप्रोप्रिएट करते हैं, उनका उनका उपयोग किया जाता है तरह तरह से, ताकि डिसकंटेंट को किसी न किसी तरह से पैसिफाई किया जाए, उसको डिवाइड कर दिया जाए, उसको डिस्ट्रक्ट कर दिया जाए। लेकिन हालात इतने खराब हो रहे हैं कि आप केवल मुस्लिम की बात नहीं है माइनॉरिटी कम्युनिटी में, आप जिस सोसाइटी जहां भी जाइए, सबाल्टर्न समूहों में जाइए, ट्राइबल्स में जाइए, आप अन्य जो ग्रुप्स हैं छोटे छोटे उनमें जाइए, क्रिश्चियंस में जाइए, हर जगह एक बहुत जबरदस्त आक्रोश है।
मणिपुर जल ही रहा है।
और यही दलित दलित लोगों का आप जानती हैं, लेकिन दलित लोगों में खासकर उत्तर प्रदेश में BJP ने इतना ज़बरदस्त ढंग से अप्रोप्रिएट किया है। वहाँ की जो स्थितियाँ हैं, खासकर मायावती जी के निष्क्रिय होने के बाद दलितों का एक समूह BJP की तरफ़ जा रहा है और इसके लिए उन्होंने दलित समाज से कुछ नेताओं को खड़ा किया है और उनके ज़रिए मोबिलाइज किया जा रहा है, लाभार्थी बनाया जा रहा है। लोगों में, लोगों को विकसित नहीं किया जा रहा है, लोगों को लाभार्थी बनाया जा रहा है, लाभार्थी विद इन the court.
तो यानी आपका मानना है कि भारत भारत में इसका ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा बराक Obama का जो इंटरव्यू है, लेकिन अमेरिका में जो छवि बनाने की तैयारी है उस पर असर पड़ेगा।
तो ये
प्रबीर, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इसी के साथ बहुत अहम फोटो और वीडियोस ये भी आए कि अमेरिका में और ख़ास तौर से जब बैठक चल रही थी, जब वो सीनेट को एड्रेस कर रहे थे, उस समय बड़े पैमाने पर वहां पर विरोध प्रदर्शन हुए। ऐसे ट्रक्स भी गए जहां पर बाकायदा अमेरिका के लोगों ने बाइडन को कहा, हाय बाइडन, आप मोदी से ये सवाल पूछिए कि वहां पर माइनॉरिटी पे हमले क्यों हो रहे हैं, वहां पत्रकारों पे हमले क्यों हो रहे हैं। एक दिन पहले वॉशिंगटन पोस्ट में पूरी की पूरा विज्ञापन आता है जिसमें पत्रकारों की आज़ादी के बारे में बात होती है। और हमने ये भी देखा कि वहां पे तमाम यंगस्टर्स बड़े पैमाने पर एड्रेस कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मोदी जी अंदर झूठ बोल रहे हैं। यहां तक कि सीनेट में भी बड़े पैमाने पे 75 लोगों ने साइन भी किए। ये जो विरोध है अमेरिका की धरती में और खास तौर से बहुत बुनियादी मुद्दों पर, सेकुलरिज्म पर, हमलों पर, उसका क्या बैकग्राउंड है और उसका क्या असर रहेगा?
देखिए, उसका बैकग्राउंड तो भारतवर्ष है ना, तो उसमें तो हम ही इससे ज़्यादा जानते हैं। जो वहाँ पर लोग हैं, हमारे ही कुछ लोग हैं, भारतवर्ष से गए हैं, वहाँ के लोग हैं, वो जितना जानते हैं हम उससे ज़्यादा ही जानते हैं, मान के चलना चाहिए। जो उर्मिलेश ने उठाया जो सवाल, मणिपुर जल रहा है इस वक्त, दो महीना होने जा रहा है, अभी भी जल रहा है, अभी भी वहाँ पर प्रेसिडेंट्स रूल आपने लागू नहीं किया, अभी भी कम से कम हर इलाके में ये तो यह रह सकते, नहीं तो वो रह सकते, ये स्थिति है।
जी।
तो आज़ाद भारतवर्ष पे इतना बड़ा राइट्स दो महीना चलना, जिसमें इस तरह का लोगों का अलगाव हो गया और अभी भी सेंटर निष्क्रिय है, एक हिसाब से बातें करे जा रहे हैं। इसीलिए हम लोगों को यहाँ जानने की ज़रूरत नहीं है कि हमारी धरती में हो क्या रहा है। सवाल है कि अमेरिका को जानने की ज़रूरत है। देखिएगा, ये अमेरिका का जो उर्मिलेश ने कहा, इतना अहमियत नहीं देना चाहिए। अमेरिका जब उनकी ज़रूरत पड़ती है तो आपको आसमान में उठा देंगे, जब उनकी ज़रूरत नहीं रहेगा तो तुरंत आपको गिरा देने में उनको कोई तकलीफ नहीं होती। वो किसिंजर का बयान था जिस पे उन्होंने कहा था, it is dangerous to be an enemy of America but it is more dangerous to be its friend. तो उससे ज़्यादा खतरनाक है।
जी।
और किसिंजर का कहना है, आप और हमारा उर्मिलेश की नहीं कहना नहीं है। तो ये स्थिति में इसकी समझना चाहिए, कूटनीति में ये दिखावा है सबकी, और हमें अपनी लड़ाई अपने ज़मीन में लड़ना पड़ेगा।
जी।
अमेरिका के ज़मीन में क्या होता है देखने की बात है सर।
जी, तो निश्चित तौर पे एक चीज तो साफ है कि जिस तरह से जो विरोध प्रदर्शन है या जो बराक Obama का इंटरव्यू है और जो मोदी जी का पूरा संबोधन है, उसमें जो दरारें हैं वो कम से कम खुलकर सामने आई हैं। वो तस्वीरें भी सामने आई हैं कि अमेरिका में सारे लोग सिर्फ मोदी जी के पक्ष में ही नहीं खड़े हैं, विरोध भी हो रहा है और विरोध भारत के बुनियादी मुद्दों पर हो रहा है। अब हम चलते हैं अपने दूसरे मुद्दे की तरफ। वह भारतीय राजनीति के लिए बहुत अहम और केंद्रीय है। Patna में जिस तरह से विपक्षी दलों का जमावड़ा हुआ, अगर नक्शे में देखें तो पूरा भारत का भारत उपलब्ध है, मौजूद था। चर्चा सिर्फ केंद्रीय मुद्दे पर थी कि 2024 का चुनाव कैसे लड़ा जाए, भारतीय जनता पार्टी से कैसे लड़ा जाए। शायद इसमें जो बुनियादी चीज है सबके लिए सर्वाइवल यानी जिंदा रहने की बात है, जिसे तमाम विपक्षी दल महसूस कर रहे हैं। इस पर क्या है आपका पंच प्रबीर?
देखिए, शुरुआत अच्छी है क्योंकि इतने सारे विपक्ष दल एक जगह पर आए, बात करने के लिए तैयार है 2024 की चुनाव को सामने रखते हुए। वेट एंड वॉच, इससे निकलता क्या है, कितनी दूर तक ये अलायंसेस बन सकती है, इलेक्टोरल अंडरस्टैंडिंग बन सकती है, यूनिटी कहाँ तक जा सकती है।
उर्मिलेश जी, क्या है इस पे आपका पंच?
आ, मैं समझता हूं कि विपक्ष के जितने प्रमुख दल हैं वो सभी एकजुट हुए हैं। ये अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। ये पहली बैठक है 2024 के इलेक्शन के मद्देनजर ऑल अपोजिशन पार्टीज की, यानी मेजर पॉलिटिकल पार्टीज की। अगर इसमें कोऑर्डिनेशन को लेकर, ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप को लेकर एक स्ट्रक्चरल कोई प्रपोजल आता है, एक नींव पड़ती है, बहुत बड़ी घटना होगी और मैं समझता हूं कि इसका, इसका एक मोमेंटम इससे बनेगा।
इसमें मेरा पंच बहुत साफ है कि दरअसल ये जो बैठक है ये भारत में लोकतंत्र को जिंदा रखने के लिए बैठक है। और भारत का मानचित्र उठा के देखिए तो जिस तरह से जितने बड़े पैमाने पर यहाँ पर नेता और राजनीतिक दल उपलब्ध हुए, मौजूद हुए, जो गठबंधन बन रहा है उससे एक बात साफ है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए 2024 उतना आसान नहीं रहेगा जितना उसे अभी लग रहा है। प्रवीर, ये जो बैठक हुई है और खासतौर से बिहार की धरती में ये बैठक हुई है और बिहार के नेताओं का कहना है कि हमारा इतिहास रहा है, इससे पहले भी इंदिरा गांधी को हटाने की योजना कार्यक्रम यहीं पर बना था। क्या आपको लगता है कि बिहार की धरती में इसका होना एक अहम है? और जिस तरह से ऐसे ऐसे दल आए हैं, तृणमूल कांग्रेस और सीपीएम साथ आए हैं जो वहां लड़ रहे हैं, कई जगहों पे कांग्रेस और सीपीएम के बीच लड़ाई है, वो आए हैं, क्या विपक्ष आगे चल पाएगा?
चलना पड़ेगा इसीलिए कि अगर नहीं चलेंगे तो 2024 के बाद बहुतों का अस्तित्व खतरे में होगा। जिस तरह से रोलर चल रहे हैं, सिर्फ बुलडोज़र नहीं, रोड रोलर चल रहे हैं पार्टियों के ऊपर, उनके हर ऑर्गेनाइजेशनल एस्पेक्ट पे जो अटैक्स है इस वक्त, चाहे आपकी पुलिस की, आईसीबीआई की, ये तो है ही, इसके साथ साथ इनकम टैक्स, ईडी वगैरह वगैरह आप देख ही रहे हैं। तो साफ है कि अस्तित्व की लड़ाई है। जैसे हमारी डेमोक्रेसी की लड़ाई है सिटीजन के रूप में, उनके लिए अस्तित्व की लड़ाई है। और ये इस वक्त समझ रहे हैं कि अगर हम इकट्ठा नहीं आएंगे तो अलग-अलग मरेंगे। तो इसीलिए मैं समझता हूँ कि ये बहुत अहमियत रखेगी दूसरे और ताकतों को लाने के लिए। केसीआर है, जगन है, वो आते हैं नहीं आते, बीजेडी शायद ना, नवीन पटनायक शायद नहीं आएंगे क्योंकि उनके रुझान रहा है कि हम इस सब से अलग रहेंगे, अपना बचाव कर लेंगे उड़ीसा में, उतना ही काफ़ी है।
नवीन पटनायक हैं,
तो ये जो लिमिटेड समझ से काम करते हैं वो उस, उसको चीज़ को छोड़ देते हैं और सभी पार्टियां इकट्ठा आ रही है। देखिए, दक्षिण में तो इसका असर साफ है, क्या होगा सवाल है यूपी को लेकर। ये उर्मिलेश जी बताएंगे कि यूपी के हालत क्या होने वाला है और उस पर इस ऑपोजिशन यूनिटी का क्या असर पड़ने वाला है।
उर्मिलेश जी, यूपी की बात है और यूपी से मायावती इसमें आई नहीं, उनको बुलाया भी नहीं गया। तीन जो बड़े नेता इसमें आमंत्रित नहीं थे उसमें मायावती थी, जगन थे और नवीन पटनायक थे, केसीआर आए नहीं। इसका जो दो लोग नहीं आए हैं, आरएलडी भी नहीं आया, जयंत चौधरी नहीं आए, उन्होंने अपने पर्सनल रीजंस बताए कि कुछ पारिवारिक कारण है इसलिए नहीं आए, लेकिन उनकी अनुपस्थिति भी लोगों को वहां खटकी। हमने ये भी देखा कि आम आदमी पार्टी के जो मुख्यमंत्री दिल्ली के गए केजरीवाल जी, वो वहां पर भी बैठकर कह रहे थे कि अगर कांग्रेस इस पर तैयार नहीं होगी, ऑर्डिनेंस पे साथ नहीं आएगी तो हम बायकॉट कर देंगे। यानी अभी भी बैठक शुरू होते होते टकराहट के भी ग्राउंड सामने आ गए और भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता इस बैठक को लेकर यही बता रहे हैं कि यह महाभ्रष्टों का गठबंधन है, ये चलेगा नहीं, ये तमाम मेढकों को तोलने की बात है। BJP का यह दावा है इसको लेकर।
देखिए, सबसे पहले तो हम उत्तर प्रदेश पर आते हैं, इसके बाद हम आपके जो और आपके सवाल के पहलू हैं उस पर भी हम अपनी बात रखेंगे। देखिए, उत्तर प्रदेश वाकई देश के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रदेश इसलिए है कि 80 सीटें हैं भाई, कई प्रदेशों को मिलाकर भी अस्सी प्रदेश अस्सी सीटें नहीं होती हैं। तो उस हिसाब से ये जो प्रदेश है, भारतीय जनता पार्टी को जिस कारण से सत्ता पुनः हासिल करने का बार बार भरोसा रहता है पिछले नौ दस सालों से, जो लगता है मुझे, वो उत्तर प्रदेश, क्योंकि उत्तर प्रदेश में उसने न केवल अपना राजनीतिक सांगठनिक काम किया है, बल्कि उसने विपक्षी राजनीतिक दलों को भी, उन पर भी काम किया है। और BJP ने आज जो स्थिति पैदा की है, लोग कहते हैं कि नेतृत्व तो जो है वो मजबूर है कि वो कुछ भी नहीं करना चाहता जो अपोजिशन पार्टी को करना चाहिए। अब जैसे उदाहरण के तौर पे आप देखिए, नई पार्लियामेंट के उद्घाटन के मौके पर पूरा देश का अपोजिशन एक साथ था, लेकिन मायावती जी अलग थी। मायावती जी ने पक्ष लिया सरकार का, उन्होंने सेंगोल पर भी साथ दिया सरकार का। कल्पना आप कर सकती हैं कि ये पार्टी वो पार्टी है जो अंबेडकर और कांशी राम जी का नाम लेती है। आई मीन कल्पना भी नहीं की जा सकती है इसकी।
तो संविधान का नाम लेती है।
तो जी हाँ, जो संविधान नहीं लेना चाहिए वो गलत करती हैं, लेकिन मेरा ये कहना है कि उसने अपने अस्तित्व को, अपने वजूद को ही लगभग समाप्त कर दिया है, क्योंकि मजबूरियां उनकी कुछ हैं, मैं इन पर बोलना नहीं चाहता क्योंकि वो बोलने का कोई अभी फायदा नहीं है। लेकिन दूसरी जो पार्टी सबसे बड़ी है जिसका नाम समाजवादी पार्टी है, कई बार ऐसा भी लगता है कि उत्तर प्रदेश की जो दूसरी सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी है वो भी एक लेवल पर कहीं ना कहीं कंप्रोमाइजेस करके चल रही है, उसकी भी कुछ मजबूरियां हैं। तो मजबूरियां बहुत लोगों की हो सकती हैं, लेकिन फिर भी देश की रक्षा के लिए, डेमोक्रेसी और संविधान की रक्षा के लिए लोग कुर्बानियां दे रहे हैं। और लोग अब जैसे एम के स्टालिन, आप एम के स्टालिन के भी राजनीति में बहुत सारी आलोचना के पहलू हो सकते हैं, उनके नेताओं में भी बहुत सारी खामियां हो सकती हैं, लेकिन आप देखिए वो लगातार स्टैंड ले रहे हैं, हर इशू पर स्टैंड ले रहे हैं।
जी।
तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं। मुझे लगता है कि निजी जो कारण है राजनीतिक दलों के, उनसे उससे बहुत ज्यादा बड़ा प्रश्न इस देश का वजूद है, इस देश की संवैधानिकता है, इस देश की डेमोक्रेसी है।
उर्मिलेश जी, फोकस उन्होंने रखा उत्तर प्रदेश पर। मैं दूसरी तरफ आपका ध्यान ले जाना चाहूंगी कि जो तमाम दल जुटे हैं, एक साथ आए हैं, जैसा आपने कहा कि उनके लिए जिंदा रहने का सवाल है, क्योंकि उन्हें पता है कि 2024 में अगर आ गए तो जिंदा रहना मुश्किल होगा, लेकिन तमाम लोगों में प्रधानमंत्री बनने की इच्छा है और ये इच्छा वो जाहिर भी कर चुके हैं, जिसे लेकर भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ा दांव चलती है कि ये सब लोग आपस में ही टकरा जाएंगे। क्या आपको लगता है कि जिस तरह से लोग जुटे हैं और ये बताया गया कि एक आपसी सहमति है कुछ मुद्दों पर, उससे भाजपा का जो अटैक है, क्योंकि विपक्षी एकता को एक कमजोर सरकार के तौर पर भारतीय जनता पार्टी पेश करती है, पेश करना शुरू कर दिया, बैठक से पहले ही शुरू कर दिया, वहां ये जो गठबंधन है, ये जो बैठक है, ये कोई एक विकल्प दे पाएगी 2024 के लिए?
इसमें कोई दो राय नहीं है। अगला चुनाव जो है इस पर नहीं होगा क्या हम क्या दे पाएंगे, ये चुनाव मुख्य रूप से होगा इस सरकार को हटाना है। देखिए, ये अगर बात हो तो 77 इमरजेंसी की चुनाव आपको याद होगा, उसमें चुनाव, ये सवाल नहीं था कौन जीत के आएगा, ये सवाल था कौन जाएगा। तो ये भी इस वक्त जनवाद को रक्षा के लिए अगर पार्टियां हैं तो मेरे ख्याल से जनता की राय भी वही होगी कि इस वक्त BJP को हटाना ज़रूरी है।
जी।
तो मेरे ख्याल से ये जो पहले लगता था कौन होगा, क्या होगा, प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा, सबकी एग्जिस्टेंस की, अस्तित्व की जब सवाल आती है तब वो इस चीज़ को आगे करते हैं और वो वो स्थिति में इस वक्त राजनीतिक दल और देश पहुंच चुका है। तो मेरे ख्याल से अगला चुनाव जो है वो इस इमरजेंसी के हो पर होगा जो 77 की इमरजेंसी में उस वक्त मिसेस गांधी की चुनाव थी और उसमें वो हारी थी।
जी। जी, प्रबीर ने चर्चा की इमरजेंसी की और हमारा तीसरा मुद्दा वही है कि जिस तरह से 48 साल पहले 25 और 26 जून की रात को इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई थी, आज की तारीख में कितनी इमरजेंसी है, घोषित इमरजेंसी है या अघोषित इमरजेंसी में भारत जी रहा है? भारत के जो लोकतंत्र है, लोकतंत्र के जितने खंबे हैं वे कहां खड़े हैं? क्या वे जनता के पक्ष में आवाज उठा पा रहे हैं? इन तमाम सवालों पर सबसे पहले प्रबीर, आपका क्या पंच है?
मेरा पंच ये है कि जनता अपनी रक्षा हमेशा खुद करती है। ये मत समझिए कि हमारी और आपकी उनकी ज़रूरत है। जैसे 77 में उन्होंने मिसेस गांधी को शिक्षा दिया था कि जनवाद क्या है देश में, मेरे ख्याल से वो शिक्षा दोबारा देने के लिए देश इस वक्त तैयार है, जनता इस वक्त तैयार है।
उर्मिलेश जी, क्या है इस पे आपका पंच?
देखिए, जो इमरजेंसी थी जिसको हम सबने देखा था, मैं उन दिनों बीए का छात्र था इलाहाबाद विश्वविद्यालय का, वो बहुत ही बुरी थी, इसमें कोई दो राय नहीं, भयानक थी। लेकिन अभी जो हम देख रहे हैं ये इमरजेंसी का बाप है और मैं समझता हूं कि ये कितना भयानक है ये वही बता सकता है जिसने इमरजेंसी भी देखी हो, क्योंकि इमरजेंसी जो थी उसमें नेता ज्यादा निशाने पर थे, कार्यकर्ता भी निशाने पर थे, इसमें पूरा देश, पूरा संविधान सब कुछ निशाने पर है। तो ये एक बड़ा खतरा है।
इस पे मेरा पंच बहुत साफ है कि इमरजेंसी का जो आज का दौर चल रहा है, जिस पर बहुत कम लिखा पढ़ा जा रहा है और खास तौर से जिस तरह से मीडिया पूरी की पूरी तरह से लमलेट है, वह एक चिंता का विषय है कि इस समय जो अघोषित इमरजेंसी चल रही है उसके बारे में रिपोर्ट बहुत कम है, उसके बारे में कोर्ट कचहरी से भी मदद की कोई आसार नहीं है। शायद यह लोकतंत्र को बचाने की जो लड़ाई चल रही है उसके लिए सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह है। प्रबीर, आप, आपने इमरजेंसी देखी, आप इमरजेंसी के दौरान जेल में रहे, आप किताब लिख रहे हैं जिसमें इमरजेंसी के बारे में चर्चा है। वो जो इमरजेंसी है और आज की जो इमरजेंसी है, क्योंकि अक्सर जब हम बात करते हैं और खास तौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका यात्रा से पहले, जाने से पहले देश को याद दिला के गए थे इमरजेंसी के बारे में, यहाँ पे जो उन्होंने बात की उसमें इमरजेंसी का जिक्र किया। क्या फर्क आपको दिखाई देता है? आप तो जेल काट चुके हैं इमरजेंसी में।
देखिए, उस तरह से बताना कि वो क्या था, ये क्या था, ये तो एक क्या कहेंगे औपचारिक बात हो जाएगी। सवाल उर्मिलेश ने जो उठाया, उर्मिलेश जी ने जो उठाया कि हमारे पर, जनता पर, जब जनता की बोलने की आज़ादी पर, जनता की अपने संघर्ष करने की आज़ादी, लोगों की जीने की आज़ादी, अस्तित्व भी सवाल है। जब आप खा नहीं सकते कुछ चीज़, आप वहाँ रह नहीं सकते, आपका जहाँ पर आपके के मस्जिद में आप जा रहे हैं और और कहीं जा रहे हैं, गिरजा पे जा रहे हैं, तब आप पर भी अटैक है, उन इंस्टीट्यूशंस पर अटैक है, तो तो अलग किस्म की अटैक है। और फ़र्क ये है कि उस वक्त सब पर अटैक था, एक हिसाब से सेक्युलर अटैक था इमरजेंसी हमारी डेमोक्रेटिक राइट्स पे। यहाँ पर सेक्युलर अटैक तो है ही, उसके साथ साथ एक विभाजनकारी अटैक भी है, ताकि कुछ लोग कहें कि नहीं ठीक हो रहा है, उनको तो शिक्षा मिल रही है, हम तो ठीक है। पर उस इमरजेंसी में भी आप लोगों को, आप लोग उतना याद नहीं कर पाएंगे, छोटे थे उस वक्त। मैं तो उस वक्त नौजवान था, स्टूडेंट था, उर्मिलेश मैं भी स्टूडेंट था, पर थोड़ा और उम्र के स्टूडेंट था। पर जो मुख्य चीज़ जो उस वक्त थी कि लोगों का जो डर था, लोगों का भय था, क्या होगा उनके साथ, वो धीरे धीरे टूटा। और ज्यों ही इलेक्शन की घोषणा हुई तब लोगों को पता चला, जो पॉलिटिकल लीडर्स थे उनको पता चला कि इतना आक्रोश है और जनता का क्या क्षमता है।
जी।
मुझे मेरे ख्याल से वही चीज़ अभी भी जो गद्दी पे बैठते हैं ना, वो सर नो, अब वो सुनना जो चाहते हैं वही सुनते हैं।
वो भूल जाते हैं। जी।
स्तावक जो होते हैं ना, उनको पैर स्तुतिगान
स्तुति गान अब तो पीआर एजेंसीज और मीडिया आईटी सेल सब हैं ही।
सब वही उनको बताते हैं जो सुनना चाहते हैं। जनता क्या सोचती है, जनता चालाक है, बेवकूफ़ नहीं है। तो वो अपना राय मेरे ख्याल से काफ़ी हद तक तय कर चुका है। और अगर विभाजनकारी शक्तियाँ पॉलिटिकल पार्टीज के रूप में उसमें सेंध न गाड़ेगी, तब तक, तब मैं समझता हूँ कि इस सरकार की इस इमरजेंसी भी नहीं चलेगी।
हम्म। उर्मिलेश जी, प्रबीर कह रहे हैं कि जनता अपना मूड बना चुकी है, लेकिन एक बात जो भारतीय जनता पार्टी, मोदी सरकार और तमाम सरकारें देश में कहती हैं कि हमें तो जनादेश मिला है और अकूत बहुमत वाली ये सरकारें हैं। 2014 में मिला और उससे बड़ा जनादेश उन्हें 2019 में मिला। यानी लोकतंत्र के जो तमाम खंबे हैं या जो लोकतंत्र में चुनने की प्रक्रिया है सरकार की, वो इनके पक्ष में है। ये जो एक विरोधाभास यहां दिखाई देता है कि हम आप यहां पर कह रहे हैं कि इमरजेंसी है, लेकिन ये सब चुनकर आए हैं और उनका दावा है कि 2024 में भी वो चुनकर आएंगे।
देखिए क्या होगा ये तो अभी कहा नहीं जा सकता है, लेकिन एक फर्क आपको बताएं उस दौर और आज के दौर में कि तकनीकी और प्रौद्योगिकी के स्तर पर चूंकि समाज और स्ट्रक्चर इतना बदल चुका है कि उस वक्त इमरजेंसी के खिलाफ जो जनता में आक्रोश था, कहीं वो नसबंदी को लेकर था, कहीं वो अन्य चीजों को लेकर था, कहीं गिरफ्तारियों को लेकर था, कहीं राइट्स के हनन को लेकर था, क्योंकि अधिकार सस्पेंड कर दिए गए थे, वो रिफ्लेक्ट होता रहता था। आज के दौर में स्थितियां ये हैं कि जो लोगों की के दिमाग को बिल्कुल बदलने का जो सबसे बड़ा उपकरण है वो इस व्यवस्था चलाने वालों के पास है, सरकार चलाने वालों के पास है। अब जैसे उदाहरण के तौर पे पूरे समूचे सूचना तंत्र को एक तरह से कब्जा कर लिया है सरकार ने, और टेलीविजन चैनल हो, अखबार हो, भाषाई अखबार, अंग्रेजी के भी जो अखबार हैं दो तीन को छोड़ करके बहुत बुरी तरह एक ही तरह की बातें छप रही हैं। तो जनता में जो चीजें जा रही हैं वो बिल्कुल वही हैं जो सरकार चाहती है। तो एक बड़ा फर्क है, उस वक्त शायद इतना नहीं था, ठीक है सेंसरशिप थी, ठीक है बहुत सारे अखबार लोग नहीं पढ़ते थे, इतने बड़े पैमाने पर टेलीविजन भी नहीं था, बिल्कुल नहीं था इस तरह का। तो एक बड़ा फर्क तो यह है कि सत्ता अपने पक्ष में, तानाशाही के पक्ष में लोगों को मोबिलाइज करने के उपकरणों का उसने विस्तार किया है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि प्रवीर दा बिल्कुल सही कह रहे हैं कि देखिए उस वक्त मान लीजिए सत्ता और समाज के बीच में, सत्ता और विपक्ष के बीच में, सत्ता और जनता के बीच में लड़ाई थी। आज इस देश में दूसरी लड़ाई है।
क्योंकि उस वक्त सस्पेंड किया गया था अधिकारों को। ये तो चाहते हैं कि अधिकार जहाँ से प्राप्त हो रहे हैं उसी को खत्म कर दिया जाए, यानी पूरे संविधान को पलट दिया जाए, एक दूसरा संविधान ला दिया जाए, विधान ला दिया जाए और उसको बिना कहे वो लागू कर रहे हैं। मणिपुर में क्या हुआ है? मणिपुर में दरअसल लोग अभी तक नहीं ठीक से समझ पाए क्योंकि मीडिया में रिपोर्टिंग नहीं आई है। दरअसल वह भी एक कथित हिंदुत्व, जो इसको कहते हैं ना politics में कथित हिंदुत्व, उसी की राजनीति के कुचक्र में, दुष्चक्र में फंसा हुआ है मणिपुर और उसी के कारण ये दुर्गति आज पहुँची है उस समाज की। क्यों? क्योंकि मैती समाज और कुकी समाज के बीच में जो कॉन्ट्रडिक्शन है वो आरएसएस ने लंबे समय तक वहाँ काम करके खड़ा किया है और एक जो विद्वेष का माहौल किया है कि पूरे क्रिश्चियन क्रिश्चियंस को, ट्राइबल्स को, माइनॉरिटी कम्युनिटी को, एथनिक ग्रुप्स को, इनको खत्म करो, सबको हिंदू बनाओ, हिंदू मतलब हिंदुत्व बनाओ, संघी संघी हिंदुत्व बनाओ।
जी।
तो ये जो खतरा इस देश पर है संघी हिंदुत्व को इंपोज करने का, मेजॉरिटी कम्युनिटी को भी चेंज करने का, मैं समझता हूँ कि ये इमरजेंसी में बिल्कुल नहीं था। इसीलिए मैंने कहा कि इमरजेंसी वो थी, ये इमरजेंसी का बाप है।
जी, तो मुझे लगता है कि एक बुनियादी चीज जो बहुत साफ है इस चर्चा से कि इस समय संगोल युग में भारतीय लोकतंत्र प्रवेश कर चुका है। देश में संविधान है और नहीं भी है, देश में कानून की व्यवस्था है और नहीं भी है। दो तरह का विधान चल रहा है। जो लोग सत्ता के पक्ष में हैं उन तक ना ईडी पहुँचती है ना सीबीआई पहुँचती है, और विपक्ष को ईडी, सीबीआई और तमाम एजेंसियाँ कंट्रोल करने में, इमरजेंसी लगाने में लागू हैं। अपना एजेंडा स्थापित करने के लिए विश्व गुरु की छवि हो अमेरिका से या फिर पूरा का पूरा संगोल युग का प्रचार प्रसार, अवधारणा की जो राजनीति है, परसेप्शन बनाने की जो इंडस्ट्री है, वो इस समय मोदी जी के साथ है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप जुड़े। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए India Ki Baat, ताकि सच को जिंदा रखने और सच पे चर्चा करने का एक प्लेटफॉर्म आपके साथ बना रहे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।